गुड मॉर्निंग दोस्तों, रोज की तरह इस वीडियो में भी मैं आपको एक सेंटेंस बताऊंगा और फिर उसमें से कुछ वर्ड्स लेकर के मैं उसके उच्चारण और उसके हिंदी में अर्थ बताऊंगा और उसके बाद हम अलग अलग उन वर्ड्स को लेकर के उसके स्पेलिंग्स, उसके उच्चारण और अर्थ को देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। Perfection is our goal, excellence will be tolerated. Perfection का मतलब होता है पूर्णता, आवर का मतलब होता है हमारी, गोल का मतलब होता है लक्ष्य, एक्सेलेंस का मतलब होता है श्रेष्ठता या उत्कृष्टता, टॉलरेटेड का मतलब होता है सहन करना। इसका हिंदी में मतलब यह होता है कि पूर्णता हमारा लक्ष्य है और श्रेष्ठता को बर्दाश्त की जाएगी। मतलब कि अगर काम परफेक्शन के साथ कंप्लीट होता है तो श्रेष्ठता अगर उसमें नहीं भी है तो उसे बर्दाश्त कर लिया जाएगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। परफेक्शन, PERFECTION, perfection का मतलब होता है पूर्णता। OUR our, our का मतलब होता है हमारी। GOAL गोल, गोल का मतलब होता है लक्ष्य। EXCELLENCE excellence, excellence का मतलब होता है उत्कृष्टता या श्रेष्ठता। TOLERATED tolerated, tolerated का मतलब होता है सहन या बर्दाश्त करना। I don't know what my future holds, but I do know who holds my future. Know मतलब जानना, फ्यूचर मतलब भविष्य, होल्ड्स मतलब रखती है या पकड़, बट मतलब होता है परंतु या लेकिन, माय मतलब होता है मेरा। इस सेंटेंस का हिंदी में अर्थ यह है, मुझे नहीं पता है कि मेरा भविष्य क्या है, लेकिन मुझे यह जरूर पता है कि मेरा भविष्य कौन है। बहुत गहराई से सोचना इस बात को, बहुत ही अच्छा सेंटेंस है। आगे बढ़ते हैं। नो, KNOW, no, no का मतलब होता है जानना। फ्यूचर, FUTURE, future, future का मतलब होता है भविष्य। होल्ड, HOLD, hold, hold मतलब होता है पकड़ या रखना। BUT but, but मतलब होता है लेकिन या परंतु। MY, my, my मतलब होता है मेरा। दोस्तों यहाँ पर यह वीडियो खत्म होता है। कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और दोस्तों एक बात और मुझे आपको कहना था कि अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक से मुझे पता चलता है कि मैं इसे किस तरह से और बेहतर बनाऊं या फिर मुझे और मेहनत करने की प्रेरणा मिलती है उससे। ठीक है, बाय दोस्तों, have a nice day. मिलते हैं कल सुबह में, बाय।